हेलो प्रेंट्स आज मैं अपने इस वीडियो में आपके लिए लाई हूं आम का गुरम्मा जिसको हमने आधे पके आम से बनाया है इसके पहले भी हमने एक वीडियो अप्लोड किया था आम की लौंजी के नाम से इसमें हमने उस चटनी को कच्चे आम से बनाया था आईए देख लेते हैं किंटी जो का हम यूज किये हैं इसको बनाने में यहाँ पर हम एक ग्लास के लगभग पानी को ले लिया है एक बॉल गुर कुछ ड्राइपूर्ट से है काजु बदाम आधे पके आम को हमने इस तरह से कट कर लिया है इस पैन में हम गुर को डालेंगे बॉल आने तक हम इसको पकाएंगे बहुत ज्यादा इसको नहीं पकाना है बस गुर को पिघलने तक पकाएंगे गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं अब इसे हम दूसरे बरतन में च्छान लेते हैं ताकि गुर में जो गंदगी हो वह अलग हो जाए इस से कढ़ाई में तेल डालेंगे तेल के गर्म होने पर एक चौथाई चमच के लगभग पंच पोड़न एड़ कर देते हैं ब्राउन कर लेते हैं इसको थोड़ा सा अब यहाँ पर हम आम को एड़ कर देंगे चार मीडियम साइज आम को हमने लिया है यहाँ पर आम की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं अब यहाँ पर एक चौथाई चमच के लगभग इसमें हम हल्दी पाउडर एड़ कर देते हैं आम के सौक तो होने तक हम इसको थोड़ा पका लेंगे गुर का पानी एड़ कर देते हैं इसी के साथ इसमें हम ड्राइब फ्रूट्स भी डाल देंगे ड्राइब फ्रूट्स आप्सनल है अगर आप डालना चाहे तो डालें ड्राइब फ्रूट्स डालने से इसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा अब इसको 6-7 मिनिट मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे एक चोथाई चमच के लगवक लाल मीर्च पाओडर साधा नमक एक चोथाई चमच के लगवक काला नमक एक चोथाई चमच जीरा पाओडर एचेठाप मसाला दाल के आप इसको मिक्स कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पे इसको ढखकर 6-7 मिनट पकाएंगे चक्कल लेते हैं इसे ये देखिए ये आधा कुख हो गया है अब इसको 5-6 मिनट और मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि इसकी ग्रेवी जो बनी है वो ठीक हो जाए चलाते रहेंगे बीच बीच में इसको ये देखिए अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं ये थंडी होने के बाद थोड़ी ठीक हो जाएगी दूसरे बरतन में इसको अब निकाल लेंगे हम आप इसको जरूर ट्राइगे करिएगा ये आपको बहुत ही पसंद आएगी फ्रेंट्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा धन्यवाज झाल झाल